अभी rising wedge की बात करेंगे। अब ये जो chart pattern है, ये चार्ट पे आपको ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल होगा। आपको डबल टॉप डबल बॉटम अक्सर बनते हुए देखेंगे, rising wedge भी देखेगा, बट ये एक्सपीरियंस की बात है, क्योंकि अब आप देख क्या रहे हो बहुत मैटर करता है, आप ढूंढ क्या रहे हो, चल क्या रहा है मार्केट में। तो इसे ढूंढने के लिए आपको पता तो होना चाहिए कि भैया rising wedge क्या होता है, Falling wedge क्या होता है। अभी तो हम आगे ट्रायंगल्स की भी बात करेंगे। तो अब यहाँ पे एक्सपीरियंस और आपकी मेहनत काम आएगी। सो, अब आपको क्या देखना है, आपको क्या दिखता है भैया अप ट्रेंड चल रहा है, प्राइस ऊपर जा रहा है, आपको दिखा, फिर प्राइस नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया। अब अगर मैं वेज की बात ना करूं, मैंने आपको अभी वेज की बात नहीं करनी, मैंने आपको बड़ी सिंपल सी बात बोलनी है। आप एक बहुत अच्छी सी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हो, आपको पता है ट्रेंड लाइन के बारे में अभी तक, और ट्रेंड लाइन पे जब ब्रेकआउट आ जाता है, ब्रेकआउट आया तो आपको पता है कि वहां से ट्रेंड रिवर्स हो सकता है। बड़ी सिंपल सी बात थी। इस सिंपल सी बात में आपने भी देखा कि ठीक है, वो ट्रेंड पर दोबारा आके रीटेस्ट करता है प्राइस और उसके बाद बहुत ज्यादा गिर सकता है। तो ये तो समझ आने वाली बात है क्योंकि अभी तक आप इतना सीख चुके हो। वेज में क्या नया है ये समझते हैं। वेज में नया ये है कि ट्रेंड लाइन तो समझ आ गई हमें, प्राइस चल रहा था, बट अगर आप देखो जो अब हाई बना रहा है, यहां पे एक हाई बनाया, यहां पे एक हाई बनाया, यहां पे एक हाई बनाया, ये बहुत छोटे छोटे हाई बना रहा है और जैसे जैसे प्राइस आगे बढ़ रहा है ये एक वेज के अंदर जा रहा है। मतलब आप देखो एक ट्रायंगल के अंदर प्राइस फिट होता जा रहा है। अगर ऐसा होता है जनरली तो जो आपकी ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होती है, प्राइस नीचे जाएगा, दोबारा से रीटेस्ट करने आएगा एंड then एक बहुत बड़ी यहां से गिरावट आ सकती है। सो, यहां से पता क्या लगता है कि जो बायर्स है ना वो अब वीक होते जा रहे हैं एंड सेलर स्ट्रांग होते जा रहे हैं। मतलब आपको बहुत तेजी वाला यहां पर ऐसा नहीं दिखता कि प्राइस बहुत तेजी से बढ़ रहा है, धीरे धीरे बढ़ रहा है, वो वेज के अंदर आ रहा है। So this is known as rising wedge. And इसी तरीके से rising wedge मैं आपको दिखा देता हूं किस तरीके से आपको चार्ट पर दिखेगा। अब इसे थोड़ा सा ढूंढना आपके लिए हो सकता है एक्सपीरियंस की बात है, बाकी आप कर सकते हैं। तो आपने एक ट्रेंड लाइन बनाई और आपने क्या देखा कि इससे पहले जो रेजिस्टेंस था यहां से आपने एक और लाइन ड्रॉ कर दी, इट वाज अ ट्रायंगल। आपने देखा प्राइस ऊपर जा रहा है बट अब वो एक वेज के अंदर जाके सिमट गया है, सिमट गया है तो जो बायर्स हैं वीक हो गए हैं। जब ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होती है यहां से आप डेफिनेटली एंटर कर सकते हैं अपनी पोजीशन में। वो एक बार रीटेस्ट करने के लिए ऊपर आ सकता है प्राइस, बट उसके बाद वो बहुत तेजी से गिरता है। अब आपको यहां पे किस तरीके से एंट्री लेनी होती है ये भी मैं आपको बता देता हूं। यहां पे जो आपकी एंट्री होगी, जो कैंडल आपकी ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर रही है, आप उसके ऊपर का स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। आपने वहीं से एंट्री कर ली जहां पे जिस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया था, ये रेड कैंडल ने ब्रेकआउट दिया था, आपने वहीं से एंट्री कर ली और उसके ऊपर का स्टॉप लॉस ले लिया।
उसके बाद अब देखिए है क्या यहाँ पर चीज, जो आपका इससे पहले के सपोर्ट लेवल्स रहते हैं, जैसे कि यहाँ पर तो मैंने आपको दिखाया हुआ है, बट अब आप यहाँ पर अगर आप देखोगे एक सपोर्ट लेवल यहाँ पर है, बिल्कुल स्टार्टिंग अगर आप स्कैल्पिंग कर रहे हैं एक छोटा सपोर्ट है। उसके बाद एक सपोर्ट यहाँ पे भी बनता हुआ दिख रहा है, क्योंकि this was a strong support, price ने कई बार यहाँ पे आके रिएक्ट किया हुआ है, तो this was a support and then this was the support. तो अगर वो अपने पहले सपोर्ट को ब्रेक करता है तो वो दूसरे सपोर्ट तक पहुंचेगा, और दूसरे सपोर्ट को ब्रेक करता है तो वो तीसरे सपोर्ट तक पहुंचेगा। समझ आ रहा है? बाकी जितना है ना आप मार्केट में टाइम बिताओगे उतना आपको समझ आएगा। आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड कर सकते हो, कोई कोई लिमिट नहीं है पैसा बनाने की। जितना आप सीखोगे ना उसके अकॉर्डिंग डिपेंड करेगा आप कितना पैसा बनाने वाले हो। देखो होगा क्या, हर बार ना आप सही नहीं होगे। अगर आप दस ट्रेड लेते हो, हो सकता है आप तीन बार गलत हो जाओ, आपका स्टॉप लॉस हिट भी हो जाए, ठीक है, और आप सात बार सही होते हो तो आप सात बार पैसा बनाओगे। जनरली होता क्या, स्टार्टिंग में लोग पहले दूसरी बार में भी अपने स्टॉप लॉस हिट करा लेते हैं, उन्हें लगता है कि हम गलत हैं। और कभी-कभी क्या होता है कि पहली और दूसरी ट्रेड्स के अंदर उन्हें बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो जाता है, स्टॉप लॉस लगाना ही भूल जाते हैं, नहीं नहीं प्रॉफिट बनेगा ही बनेगा। गलत है, स्टॉप लॉस हमेशा लगाना है। एंड आपने जितनी बार, मतलब जितना ज्यादा आप किसी भी चीज को ना टेस्ट करोगे, मान लो अगर मैं अभी एक कॉइन फ्लिप कर दूं, आपको लगेगा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है तो हेड आएगा टेल आएगा, है ना, फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी है। बट मान लीजिए मैंने तीन बार कॉइन को उछाला, टॉस किया और दो बार हेड आ गया और एक बार टेल आया, तो अभी तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट नहीं रहा। अगर मैंने चार बार भी कर दिया और तीन बार हेड आ गया, अभी भी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट नहीं रहा। कैसे बोल रहे हैं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है? क्योंकि नंबर ऑफ टाइम्स अगर आप सौ बार कॉइन को फ्लिप करोगे तो जनरली वो फिफ्टी फिफ्टी रहेगा। बट अगर मैं चार बार ही करूंगा तो मेरी प्रोबेबिलिटी मैच नहीं होगी। सिमिलरली आप अगर ये देख रहे हो कि आप सेवेंटी परसेंट टाइम पैसा बनाओगे और थर्टी परसेंट टाइम जाओगे, तो वहां पे आपको ये चीज देखनी है कि कितनी बार आपने ट्रेड लिया और कितनी बार आप सही थे, कितनी बार गलत थे। और हर बार जब गलती होती है तो कुछ ना कुछ सीखना है, आप पैसा बनाओगे।